पिज्च क्या है तो देखिए यह वो चीज है जैसे कि जो भी हम कैमिकल किसी कंटेइनर में भरा है ठीक है और उसमें से वो क्या हो रहा है बहना शुरू हो रहा है कहीं से leakage हो रहा है उसे बोलते है spillage ठीक है तो इसमें यहीं बताया गया है कि जो spillage जो है उसके prevention हम कैसे करें तो देखिए यह भी एक most important part है safety का क्योंकि chemical से होने वाले हजार्स आप चानते ही है हजार्डियस अब सदा हजार्डियस है ठीक है explosive material होगा अगर तो blast भी हो सकते है flammable gases है chemical अगर है वहाँ पर है तो आग लगने के chances बहुत सारे है ठीक है तो इसलिए इसमें यह बताया गया है कि जो spillage है उससे हम कैसे prevention ले सकते है तो कैसे spillage कैसे होता है जाता तर तभी होता है जब क्या होता है कि हमने किसी container में उसको इतना overflow कर दिया इतना उपर तक भर दिया कि वो जो chemical है वो वहाँ से बहना शुरू हो रहा है ठीक है तो इस तरह की situation नहीं कर रही है हमें create ठीक है और जैसे कि आप इन points में देख सकते हैं तो common practices जो है वो यही है कि हम उतना ही chemical यूज़ करें जितना हमें जरूरी है ठीक है chemical के साथ के experiment करने की कोशिश ना करें जो काम आपका है उससे वो काम आप करें जो भी material आप यूज़ करें उसकी properties आपको पता हूँ कि कितना flammable है क्या है कहां store किया जगा कैसे से handle किया जाए यह सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए ठीक है तो देखिए spillage की बात हो र रहे हैं तो chemical spillage ना हो spills ना हो ठीक है अगर in case कभी ऐसा होता है तो spillage response क्या है तो तेखिए हमेशा ध्यान रखें जब भी spillage हो रहा है तो उसका immediately उससे inform कर दें ठीक है public safety number जो भी आप कहा है उस पर ठीक है और कोई भी affected area है जहां भी spillage हुआ है वहाँ आप चाहें ना तब जोन में enter ना करें avoid करें वहाँ जाना ठीक है emergency जैसे कि मान लीजिए आपके ऊपर कोई chemical गिर जाता है तो कोई भी emergency shore आप लें ठीक है कोशिश करें उतरे एरिया में कोई ना जा पाए क्योंकि वहाँ spillage जो हुआ है उसकी वजह से accidents हो सकते हैं और अगर आप खुद को safe रख करना most important है ठीक है तो इस तरीके से आप safe रह सकते हैं तो देखिए यह क्या है कुछ इसके approaches है chemical spillage situation के कुछ approaches है जैसे कि आपको panic नहीं होना है ठीक है आपको spillage substance क्या है उसके बार में पता होना चाहिए आपको MSDS क्या है उस chemical के कैसे आपको handle करना है वो सारी चीज़े पता हो होना चाहिए situation को handle करना है coordinate करना है अपन आपको लोगों को बताना है पहले से job training देंगे उसमें आप इतना तो बता ही देंगे कैसे emergency situation अगर create होती है तो आपको क्या करना है ठीक है तो इस तरीके से major or minor चीज़े हैं जो कि आप handle कर सकते है अपने level पर सभी हो पाएका जब आ पैनिक ना हो इनके साब पैनिक हो जाते हैं तो यह सारी चीज़े situation जो वो control नहीं हो पाएगी है तो आपको पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना है कोशिश करने आप उसको easily tackle करें easily handle करें ठीक है कुछ cleanup preparations है जैसे की current safety data sheet जो रहती है मैंटेन current safety data sheet आपको बनानी होगी तो chemical hazard से आप कैसे बचे वो सारी चीज़े फस्टर information होनी चाहिए spill response आपको होना चाहिए फारफाइटिंग information सबको होनी चाहिए फारफाइटिंग के बने सबको बताओ engineering control क्या है उसके लिए यह सारी चीज़े बता होने चाहिए जैसे कि मालीजे मेंटेन की गई है आपकी fire and safety अंजनर द्वारा वो आप फालो करेंगे तो क्या होगा आप अगर को फालो करते हैं step by step work करते हैं तो ऐसी चीज़े सामने नहीं आएंगी क्योंकि यह सारी चीज़े चीज़े बता है जब आप कही न कहीं काम को लेकर सिरस ना हो या आपका awareness ना हो तब ही यह होता है ठीक है proper storage करें उस material का क्योंकि जिस तरीके के यह hazardous material रहते हैं उनका proper storage करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर वो सही place पे stored नहीं है तो कोई भी person आके उसे लेगा जो भी chemical है उसे उठाएगा और यूज़ करना शुरूरी है पहले ही उसे पता ना हो कि यह है क्या चीज़ कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ध्यान तो देते नहीं है और उस chemical को यूज़ कर लिया किसी गलत जगा पे तो बहुत बड़ा accident हो सकते हैं तो इसलिए उसका proper storage करना भी बहुत ज़रूरी है तो जहां तक है आपको spellage समझ आ क्या होगा यहां से कि spellage क्या क्या लाता है किसी भी रिसायनिक तत्व का रिसाव मतलब leakage होना तो इस तरीके की चीज़े कभी कभी क्या तो containers में होना होता है तो chemical फैलना शुरू हो जाता है transportation के time पर ऐसे चीज़े जादर देखी जाती है तो इस तरीके से हम aware रह सकते हैं और कुछ चीज़े हम अगर use करें तो हम बच भी सकते हैं जैसे कि contaminated zone में हमें नहीं जाना है ठीक है तो यह आज मैंने आपको spellage के बारे में बताए chemical spellage के बारे में इस तरीके से हम safety prevention ले सकते हैं ऐसे avoid कर सकते हैं चीज़ों को तो यह जो topic था आज का वो यही था prevention measures for chemical spellage industrial safety के अभी बात चल रही है तो इसमें ही यह topic है क्योंकि industries में यह ऐसी सारी चीज़े देखने को बहुत मिलती है ठीक है तो मैंने आज यह आपको बारे में बताया